अभी कुछ दिन पहले हमने जनमाष्टमी मनाई और जनमाष्टमी में सब लोग भगवान को मक्खन का भोग लगाते हैं कि प्रभू को मक्खन बड़ा प्रिय था मक्खन का भोग लगाया जाता है और उसमें मिस्री डाली जाती है और हमारे देश में तो भगवान को मक्खन इतना प्रिय था कि उनको बाद में हम लोग माघंचोर कहने लगे पर अगर अब मक्खन पर जाएं तो दूद का और दही का सार क्या है दूद और दही का सार है मक्खन बटर भगवान को सार प्रिय है भगवान को एसेंस प्रिय है आपने देखा होगा बहुत से फॉर्मुले होते हैं पर उसका एक इम्पिरिकल होता है जैसे ये कारेक्रम हो रहा है और संसकार टेलिविजन के माध्यम से जो यहां नासिक नहीं आ पा रहे हैं वो अपने अपने टेलिविजनों से देख रहे हैं तो यह एक बैज्ञानिक एक उपकरणों के माध्यम से सिग्नल्स के माध्यम से जहां जहां भी टेलिविजन है लोग देख रहे हैं संसकार टेलिविजन पर चैनल पर आ रहा है ऐसे ही जो गुरु महराज होते हैं वो भी सार का जो ज्ञान है जिसके लिए कहा एकम सत्य विप्रा बहुता बदंती उस एक का ज्ञान सबके हिर्दै रूपी टेलिविजन में कराते हैं